हिंदू धर्म में हर साल भगवान श्री कृष्ण का जन्मदिन बेहद उत्साह और उमंग के साथ मनाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि भगवान श्री कृष्ण का जन्म भादो महीने में कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को हुआ था। तब से हर साल भादो महीने में इसी तिथि को भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव को बेहद धूमधाम के साथ मनाया जाता है। भगवान श्री कृष्ण के जन्मदिन का इंतजार लोग साल भर तक करते हैं। भगवान श्री कृष्ण जिनके जीवन से जुड़ी कई सारी लीलाएं मौजूद हैं। कई सारी लीलाएं भगवान श्री कृष्ण के जीवन से ऐसी जुड़ी हैं जिनके बारे में जानकर प्रत्येक व्यक्ति भगवान श्री कृष्ण के प्रति भक्तिमय हो जाता है। हमारे आज के इस वीडियो में हम आपको भगवान श्री कृष्ण के जीवन से जुड़ी उस लीला के बारे में बताने वाले हैं जो कि बेहद महत्वपूर्ण है और भगवान श्री कृष्ण की इस लीला के बारे में सुनकर हर कोई आश्चर्यचकित हो जाता है। ऐसी मान्यता है कि भगवान श्री कृष्ण की 16,108 रानियां थीं। इस बात को सुनकर अक्सर कई बार विवाद भी खड़ा हो जाता है और कई बार लोग इस बात को सुनकर आश्चर्यचकित भी हो जाते हैं। जैसा कि आपको विदित है कि भगवान श्री कृष्ण की पत्नी का दर्जा देवी रुक्मणी को दिया गया था। देवी रुक्मणी जो कि राजा भीष्म की पुत्री थी, उन्होंने भगवान श्री कृष्ण से विवाह किया था। लेकिन इसके अलावा भी भगवान श्री कृष्ण की 16,107 रानियां थीं, जिनके बारे में आज हम आपको अपने वीडियो के माध्यम से बताएंगे। भगवान श्री कृष्ण जिन्होंने धर्म की रक्षा के लिए द्वापर युग में जन्म लिया था। कहा जाता है द्वापर युग में एक भूमासुर नाम का दानव था जिसने अपने जीवन को अमर करने के लिए 16,100 कन्याओं की बलि देने का निर्णय लिया, जिस वजह से उसने धरती की 16,100 कन्याओं को अपने कारावास में बंदी बना लिया। भगवान श्री कृष्ण जिन्होंने धरती पर जन्म ले लिया था, वह भला इतना बड़ा पाप कैसे होने देते, जिस वजह से भगवान श्री कृष्ण ने उस दानव को यह पाप करने से रोका और 16,100 कन्याओं को मुक्त कराकर उन्हें उनके घर वापस भेज दिया। लेकिन उस दानव के चंगुल से बचने के बाद जब वह कन्याएं अपने घर पहुंची, तब समाज और घर वालों ने उन्हें चरित्रहीन बताकर उनको स्वीकार करने से इनकार कर दिया, जिस वजह से भगवान श्री कृष्ण ने उन 16,100 कन्याओं को अपनी शरण में ले लिया। तभी से भगवान श्री कृष्ण की 16,108 रानियां कही जाती हैं। इन 16,108 रानियों में से 8 पत्नियां भगवान श्री कृष्ण जी की थीं, जिनका नाम रुक्मणी, जामवती, सत्यभामा, कालंदी, मित्रविंदा, सत्य, भद्रा और लक्ष्मणा था। इन सब में से भगवान श्री कृष्ण ने सबसे पहले विवाह रुक्मणी जी के साथ किया था। इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण की 16,108 रानियां थीं।